Hello everyone, welcome to Better Minds, मेरा नाम है शुबम और आज की इस वीडियो में स्टार्ट करने जा रहे हैं MCQ Series का Chemical Reactions and Equations का Topic No.1 Characteristics of Chemical Reactions अब यहाँ पर इस वीडियो हम क्या देखने वाले हैं, जो भी कभी एक Chemical Reaction अगर कभी होती है तो वहाँ पर ऐसी कौन सी चीज है, जिसको देखकर हम उसकी आइडिया लगा सकते हैं कि यहाँ पर कोई Chemical Reaction हुई भी है तो इसको एक पहचानने का तरीका जो है, वो यहाँ पर हम देखने आ ले हैं जितनी भी वीडियो हैं, उनको वाँ पर देखो हर वीडियो के नीचे जितनी भी MCQ सीरीज की वीडियो जा रही है उन सब के नीचे वाँ पर डिसक्रिप्शन में जो PDF का लिंक है, वो मिल जाएगा और वहाँ पर जो लाइव टेश्ट है, उसका भी लिंक मल जाएगा अब लाइव टेश्ट क्या चीज है, लाइव टेश्ट सिंपली एक लिंक मिलेगा तुमको आपर उसके उपर क्लिक करना है और जो भी तुम वीडियो देख रहे हो, उसी वीडियो के जितने भी यो questions है, उनको ऐसा test की form में हमारी website पर जाके attempt कर सकते हो और जितनी वीडियो बन गई है, वो तो बनी गई है, और वैसे भी website के उपर जाके www.bettermanclasses.com के उपर जाके और वहाँ पर जितनी भी हमारी जो बाकी जो test series है, उसको भी item कर सकते हैं तो website के promotion के बाद शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो को अब question number 1 हमारे पास यहाँ पर आता है कि which of the following is correct about chemical reaction जो chemical reactions होती है, उनके बारे में इन सब में से कौन सी जो बात है वो यहाँ पर सही है सबसे पहली चीज है कि new substances with new properties are formed कि नए substance form होते हैं और जो नए substance form होते हैं उनकी properties बहुत नहीं नहीं होती है second है involved, तो पहली बात तो पहला वाला तो बिलकुत सही है, ठीक है second है involved chemical changes, तो देखो कोई भी chemical reaction होती है उसमें chemical change का होना तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है chemical change तो सबसे important है, फिर आता है next हमारा C option, rearrangement of atom take place अब actual में जब भी कोई chemical reactions होती है, तो कोई भी दो अगर हम आपे reactant को mix करने हैं तो यानि कि हमारा correct answer होगा, वो हमारा यहाप हो जाएगा option number D, यानि कि all of the above अब आते हैं हम question number 2 के ओपर हैं यहापे, तो question number 2 हमारा कह रहा है कि when magnesium ribbon is heated, it burn in the air with a dazzling white flame to form a white powder caught जब magnesium ribbon कुछ नहीं, मतलब magnesium जो होता है, वो ribbon की form में present होता है, तो actual में है तो magnesium तो simple सी बात है कि magnesium ribbon बोलो, या magnesium बोलो, एक ही बात है, तो magnesium जो हीट किया जाता है, तो वो क्या होता है, वो burn होता है, air में एक dazzling white flame के साथ, dazzling flame क्या होता है, dazzling बहुत जदा ब्राइट, bright color की light होती है वो, to form a white powder, तो उससे white powder बन जाता है, मतलब को ribbon था, उसको जला है, तो च जब भी कोई चीज को burn करते है, तो burn किस चीज में होती है, oxygen की presence में होती है, तो oxygen की presence में जब भी कोई हमारी यहां पर जो चीज होती है, तो वो क्या बनाएगी, उसका oxide बन जाएगा, अब यहां पर burn क्या हो रहा है, magnesium बन हो रहा है, तो क्या बनेगा, magnesium का oxide बन जाएगा, त यह तो हमने पिछले कोशन में देता तो which of the following statement is incorrect तो इन सम्में से कौन सी जो बात है वो यहां पर सही है पहली बात है इट बर्न विल डेजलिंग वाइट फ्लेम तो बिल्कुल सही है तो उमने पेच्छे वह देखा था जब भी magnesium ribbon को burn करते है तो dazzling white flame आती है, dazzling मतलब कि एक दो बहुत ज़्यादा bright white color की flame आती है आखे चुन्दिया जाएंगी मतलब ऐसी flame आ रही है, ठीक है, option में 2 है It forms a white powder, ये एक white color का powder form करता है तो बिल्कुल अभी मैंने पिछले कोशन नहीं बताया था, जब उसको burn करते हैं तो white color का powder form होगा, फिर properties of product are same as of reactant अब इसको देखते है, D वाला option पहले देखते है, अब है, this is an example of chemical change तो देखो ये chemical reaction है, तो chemical reaction तो example ही होता है, chemical change का chemical reaction तो हुई इसलिए क्यों कोई chemical change हो रहा होगा, तो D option तो सही है, तो C option हमारा यहाँ पे गलत होगा C option क्या कह रहा है, properties of product are same as of reactant, मदले जो product form होगा, product क्या form होगा, magnesium oxide वहाँ पे form होगा तो ये कह रहें कि जो magnesium oxide जो form होगा उसकी property same है, reactant के जैसे, reactant कौन था हमारा, magnesium और oxygen reactant थे तो बिलकुल भी नि, magnesium और oxygen की properties अलग है, और जो final जो हमारा product बना है, magnesium oxide उसकी properties अलग है अब आते हैं, question number 4 के ओपर है, question number 4 हमें कहा रहा है, magnesium ribbon is clean by rubbing with sand paper to remove the layer off अब magnesium ribbon होता है, उसको क्या करते हैं, clean किया जाता है, जैसे अगर उसको burn करना है, तो ऐसा नहीं कि ले आए और burn कर दिया, ठीक है उसको क्या करते हैं, पहले clean करते है, sand paper से, ठीक है, जैसे एक तरीके का मतला कोई रगणने वाला substance से घिसन है जैसे उसको उससे तो remove the layer off, उसकी किस चीज़ की layer को remove करने के लिए किया जाता है सब, magnesium sulfide की, magnesium oxide की, magnesium hydroxide की, magnesium sulfate की, तो किस चीज़ के लिए अब यहां पर देखो होता कि है, जब magnesium कोई भी metal जो होता है, वो हमारा अगर यह जितने भी हम metal की बात कर रहे हैं, यह metal कैसे होते हैं, metal बहुत reactive होते हैं, metal magnesium हमारा कहीं पर भी रखा हुआ होगा, तो air के contact में होगा, तो आसपास की जो oxygen है, भई, oxygen तो काफी सारी amount में, तो आसपास की जो oxygen है, वो उस magnesium ribbon के साथ में, या magnesium जो metal है, उसके साथ में यहां पर reaction कर जाएगी, जिसकी वह से क्या होगा, मैं जलाने तो जा रहा हूँगा, मैं तो यह सोचके जा रहा हूँगा, हाँ मैंने magnesium रखा था, चलो magnesium को जलाता हूँ, लेकिन actual में हो क्या रहा होगा ह वो पड़े-पड़े magnesium oxide बन गया, तो इसलिए क्या किया जाता है, ताकि यह नहीं हो कि जलाना मुझे magnesium था, जला मैं magnesium oxide रहा हूँगा, अलगी compound मुन रहा है, ताकि यह नहीं हो, इस चीज़ से बचने के लिए हम क्या करते हैं, पहले magnesium ribbon को घिस लिया, मतलब oxide की layer को घिस लिय है यह कि उसको जब जलाते हो, तो नहीं यहां पर ऐसे पास में आखों के पास में इस तरीके से ऐसे जला रहे होता हो तो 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 यह तो घ्या प्रेडूस करता है, तो यह तो हर बार बता दिया, dazzling white flame इतनी बार बोल दिया, तो यह यानि की c option correct होगा, एक्शन में होता कि अ आगे चुनिया जाएंगी एक दिम से कतना तो इसलिए क्या होता है आगों से दूर जलाते हैं उसको तो ऑप्शन नमबर जो सी है वो हमारा यहां पर करेक्ट आंसर जाएगा अब आते कुश्टमबर सिक्स के उपर विच आफ दा फॉलविंग इस नॉट चेमिकल चेंज इन स जिसको हम reverse नहीं कर सकते हूं नौर्मल इसी फिजिकल मैथल को लगाके में reverse नहीं कर सकता है उसको एक बजो गया तो हो गया ठीक है अब फिजिकल चेंज यह ऊक्छा अ कि तुम उसको reverse कर सकते हो ठीक है यह चीज अब देखते हैं सोरिंग और फील укld इंब आतों यह एक बन ला सकते हैं उसको उसकी औरिजिनल स्टेट में फिर हैं मेल्टिंग ऑफ इस बरफ का पिगल ना बही बरफ एगा पिगल गई पानी बनी या तो पानी से वापिस दुवारा बरफ बना लेंगे क्या दिक्कात है फ्रीज में जब आ देंगे बरफ को तो हैं कि option number D जो है वो हमा के साथ reaction करता है अब यह थोड़ा आगे जाके जब तुम मेटल नॉन मेटल यह सब जम पढ़ रहे होंगे तो वहां पर reaction पढ़ोगे मेटल की reaction acid के साथ में तो मेटल जब भी acid के साथ reaction करता है तो hydrogen gas को liberate करता है तो इसको ऐसे भी याद कर सकते हो खेर अभी आगे वाले chapter में आई जाएगा बट मैं अभी भी तुमको आपर बता रहा हूं कि यह धियान रखना कि मेटल जब भी acid के साथ यानि कि sulfuric acid के साथ reaction कर तो वहाँ पर क्या निकालता है हमारा hydrogen gas को liberate करता है तो यहाँ पर correct answer क्या हो जाएगा हमारा option number B यानि की hydrogen अब आते हैं question number 8 के उपर which of the following reaction is characterized by evolution of gas यह कह रहे हैं इन सब मिस्दे को कुछ नहीं हर chemical reaction की मलग जित्ती भी chemical reactions होती है उनकी कुछ नहीं कुछ characteristics होती है कुछ पहच एक characteristic है evolution of gas मतलब किसी भी चीज में अगर gas निकली है कोई बाहर liberate हुई है इसका मतलब वहाँ पर पक्का कोई chemical reaction हुई है तो इन सम्में से कौन उसका example है जिंक with sulphuric acid hydrogen with oxygen अब देखो hydrogen जब oxygen के साथ मिलेगा hydrogen plus oxygen मिलके बनता है water तो कोई gas नो निकली नहीं थार्ड ऑप्शन है sulphur dioxide to reactant है वो गरे product product की बात कर रहे है तो sulphur dioxide potassium पर्मागेनिटी के साथ मिक्स होके वो तो उसका color change करता है तो वो भी नहीं होगा तो यहाँ पर correct answer है option number a zinc with sulphuric acid याद है अभी बताया था hydrogen gas निकलती है उसमें तो यहाँ पर hydrogen gas के निकल नहीं सही तो मुझे characteristic का पता लग रहा है उसका पता लग रहा है कि यह कोई chemical reaction है यानि कि option number a correct answer है अब आते है question number 9 के उपर हमारा है आपे which gas is evolved when sodium carbonate react with dilute hydrochloric acid है sodium carbonate यानि की na2 co3 इसका formula होता है अब यह formula में कैसे बोलने रहों भाई valency sodium की valency 1 co3 की valency 2 cross multiply na2 co3 class 9 पर पढ़ा होगा sodium carbonate na2 co3 जो है जब वो react करता है dilute hydrochloric acid के साथ में तो कहरें कि कौन सी gas जो है वो liberate होती है अब एक चीज़ यहाँ दखना metal carbonate या metal hydrogen carbonate यह sodium carbonate क्या है metal का carbonate है sodium metal है metal carbonate या metal hydrogen carbonate जब भी किसी acid के साथ में reaction करते हैं तो यह carbon dioxide जरूर निकालते हैं तो यानि कि यहाँ पर option जो है C जो है हमारा correct answer होगा carbon dioxide gas अब आते हैं question by 10 के उपर which of the following reactions are carried by evolution of gas इनमें एक और फिर से पूछने कि इनमें से कौन सा जो है किसमें जो है gas निकलती है sulfuric acid with barium chloride या sodium carbonate with hydrochloric acid तो यह भी बताया है sodium carbonate hydrochloric acid के साथ मिलके क्या बनाता है हमारा carbon dioxide बनाता है तो यानि कि gas तो निकल रही है ना कोई सी भी निकले तो option नमबर बी जो है वो correct answer होगा अब आते हैं question by 11 के उपर अब प्रेस्प्रेड इजा एक जो प्रेस्प्रेड होता है हमारा वो क्या होता है मारा एक सॉलिबल सॉलिड होता है ठीक है कलरड़ की प्रेस्प्रेड बन गया तो यह जब भी कोई chemical reaction होती है और यह जो सॉलिड सब्स्टांस सा बन जाता है यानि कि इन सॉलिबल सॉलिड होता है तो यह जो इन सॉलिबल सॉलिड है इसी को हम क्या बोलते है प्रेस्प्रेड के अब आते हैं question by 12 के उपर what happens when potassium iodide is added to lead nitrate potassium iodide को ज हमने hydrochloric acid के साथ मिलाया था तो यह तो नहीं होगा फिर carbon dioxide gas evolve होती होगा नहीं carbon dioxide gas भी हमने sodium carbonate वाले में देखा था ठीक है थार्ड है यलो प्रेस्प्रेड इस फॉर्म अब देखो यह एक तरीके की प्रेस्प्रेडिशन रियक्शन है यहाँ पर yellow color का एक प्रेस्प्रेड फॉर्म होता है अब यह कुछ चीज़े याद करने वाली है मतलब इसमें कोई ऐसा logic नहीं कि ऐसा ही की फॉर्म होता है यह दो chemicals को मिलाया तो उनसे यह product बनता है तो यह बनता है मतलब ऐसे करके तो इसको तो याद करना पड़ेगा simply तो यहाँ पर काता है यहलो प्रेस्प् होता है सल्फरिक एसेट जिंक के साथ मिलाते हैं तो नहीं यह तो नहीं यह तो जड़ेशा 4 वह निकलती है वह सब था सोडियम कर्मनेट लेद हाइड्र क्लोरिक एसेट तो यह वाला भी वही रियक्षिन तुमारी जिसमें कार्बन डैक्साइड निकल रहा है पोटेशियम और फिर लाट नाइटरेट अभी तो यह तो कुषियमघ जिन राइड नायटरेट वाला तो व्यां पर बनता एक प्रफ्रेक्षिद तब यह अलो याज ठी Спmittel जाएगा देम Łग कोई छीज घुल जाएगी तो उसका फिर कॉलर ही क्यों दिखैंगा तुखेंगा क्लर दिख के साथ हमने कर रही तो वाइड कर्ण का प्रेस्प्रीड African होगा यह या रही करक्षि कहाओ तो यह जो है वहापे बन जाएगा तो ऑप्षिन और एज Garden और एक वोडर नeslause बैहें कॉस्ट यहीं को वक्रेट लिएक्षिट रहिए गयोंगर विच और भी इन में से कौन सी जो chemical reaction है उसमें प्रेस्प्रेड फॉर्म होता है ठीक है तो यहां पर इस अगें वही option number a correct answer है पिछला वाला question के जैसा ही है क्योंकि यह सेम वही है एसे आता है परपल प्रमागेट सकरके तो यह कहते हैं कि सेट इसके मिलाते हैं तो जब प्रमागेट मिलाते है तो प्रमागेट यहां जाता है नहीं यहांपर ऑफ्षिन सी जो है वह और आथे हैं आप अब और इकसाल रेक्ट पर पॉटरियोम पर होगी जो सब्सक्र मीन कला ओरता अब b back 18 के उपर विच फॉलाइव रियक्शन रिक्ष्टराइब चेइज इन कलर यह चार हिहां पर है अब आते हैं को फॉलाविंग रियक्शन आपके शेन कंब से कौंसी जो रियक्शन है वो चेंटरी उनकी प suff punish चर्भी है चाहिड होता है के साथ हो प्रेश्परूरीट में पढ़ा हमें सोडिय splitting कशन के बिलखो देंगे हमको तो अलग होगे फिर है को यह थो हइड्रीन लेज़ है सलफर डायोकसाइड विड्ट पोटेशियम परवागे नेट अभी तो बता है और इन से ग्रीन कलर होने वाला यानिकि जो ऑप्शनमबर डी है वो हमारा करेक्ट आंसर हो का यानिकि यहां पर इसकी करेक्टिस्टिक है कलर को चेंज करना अब आते हैं कोशनमबर 19 के उपर कैल लाइम के नाम से जानते हैं लाइम के नाम से जानते हैं लाइम वाटर के नाम से जानते हैं बोत लाइम के नाम से जानते हैं तो जो हमारा कैल्शिम ऑकसाइड होता है जैसे क्या नहीं मतलब और किस नाम से आना जाता है तो यानिकि ऑप्शनमबर डी करेक्ट आंसर इसको में भी और इसका क्विक लाइप जींड ऊंसरे या वह इसका से आपते हैं को सिरे मषयोर्ट के ऊपर हैं का slide is also known is calcium hydroxide को हम क्या बोलते हैं तो calcium hydroxide basically क्या होता है calcium oxide जो की चूना अच्छा वाला question क्य उक्साइट M потом white powder तो calcium oxide महींं पानी मिला disappoint तो बनता है calcium hydroxide c a o h twice यह बनता है अब जो calcium hydroxide होता है उसका वैसा नाम तो calcium hydroxide उसको जब school में नाम लिखा है को calcium hydroxide की मैंबी बापा ने तो calcium hydroxide लिखा है लेकिन इसका घर का नाम भी है घर में से क्या बोलते है इसको बोलेंगे lime water या फिर slaked lime तो यह दोनों ही इसके नाम है यानि की lime water और slaked lime option में सी correct answer है अब आते हम question में 21 के उपर what is observe when quick lime react with water जब quick lime जो होता है हमारा जब वो water के साथ में reaction करता है तो तब क्या observe होता है अब देखो जब भी कभी अब वैसे आज कल तो खेर बहुत कम यूज होता है चूना और आज कल तो अमीर लोग होग है paint food यूज करते हैं सब लोग ठीक है बड़े लोग तो पहले क्या होता था कि पहल आज कि है तो होता है जब उसमें पानी मिलाते है तो वहां पर क्या बात क्या विख टेंपरेचर चेंज होगा तो जब यह वह में देखो चेंग तो जैसे मैंने भी क्यों सबढ़ जाएक temperature अब आते हैं question में 22 के उपर the reaction which produces heat is known as अब जैसे मैंने भी बताया कि वो जब चूने में पानी मिलाया तो बड़ी heat निकल गई और यह सब तो ऐसी reaction जिनमें की reaction होने पर heat बहुत निकलती है बाहर को heat produce होती है तो ऐसी reaction का कुछ नाम है तो क्या बोलते हैं इनको endothermic, exothermic, evolution of gas या फिर decomposition है भई पहली बात तो heat निकल रही है आप तो gas और यह option पर cd तो हटा दो अब endothermic, exothermic exothermic क्या होता है, exo, exit, भई exit क्या होता है, exit बाहर है न, तो exothermic reaction यानि कि यहाँ पर correct जो answer होगा वो हमारा हो जाएगा option number B, यानि कि exothermic reaction अब आते हैं question 23 के ओपर की what is observed when barium hydroxide reacts with ammonium chloride, barium hydroxide जो ammonium chloride के साथ में reaction करता है तो उस time पर क्या चीज observe होती है अब देखो यह बहुत ही one of the rare, one of the rare भी नहीं काऊँगा, पर आप ऐसी reactions काम होती है, जिन में की दो चीज को मिलाया और उनका जो temperature वो एकदम कम हो गया, मतला ऐसा समझो, तुमने दो chemical को मिलाया और test tube को नीचे से पकड़ा, ठंड़ा ठंड़ा लग रहा है, कि test tube ऐसे यानि कि temperature down हो गया, अभी तक पिछले आले में हमने क्या थे कर रहा, temperature rise हो गया था, गरम हो गया था वो, लेकिन अपकी बार क्या हुआ, fall in temperature, तो यह example है हमारा fall in temperature का, temperature में fall आ गया, अब आते हैं question number 24 के उपर, और reaction which absorb heat is known as, अब देखो ऐसी reaction जिसमें heat बाहर निकले, वो तो exothermic reaction, लेकिन ऐसी reaction का क्या, जो heat को absorb कर ले, वो जो test tube पिछले आले, question number 23 में, जो मैंने बोला, test tube ठंडी हो गई, ठंडी कैसे हो गई, उसने क्या कर लिया, उसने जितनी भी जो heat थी, वो क्या कर लिया, heat को absorb कर लिया, मतलब कि यह आसपास की, ठीक है, यह ची, तो यानि कि य in state, यहाँ पर ऐसी कौन सी reaction है, जो की हमारा क्या होता है, change in state को show करती है, तो यहाँ पर हमको चार option दे रखें, आप देखो, इतने सारे question मैं ने बता दिया, पूरा का पूरा अच्छे से explain किया है, तो अब इस question का answer मुझे करो, comment section में, जिसका भी answer सही होगा, उसको मैं आप कि किसका answer correct है, so this is the end of this video, I hope कि यहाँ पर जितने भी MCQs है, बहुत यह अच्छे से आपर समझ में आऊंगे, अगर फिर भी इस वीडियो से लेटेड कोई भी doubt है, या फिर channel से लेटेड कोई भी suggestion है, तो इसको YouTube के comment section में, या फिर Instagram पर message करके बता सकते हो, तो चलो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए पढ़ाई करते रहां और मज़े करते रहूं